कट्वा आतंकी हमले में चल रही जांच में पुलीस को सफलता मिली है पुलीस ने दो आतंकी मददगारों को गिरफतार किया है बतारे कि ये दोनों आतंगी मददकार जर्श महुंत के साथ जूड़े हुए है पोलीस ने बताया कि कट्वा जिले के पहर इलाके से दोनों को पकड़ा किया है इन दोनों आतंकी सहयोगी से लगतार पुश्टा से आतंगवादियों की रननेती और रसत साहिता देने में शामिल अन्य मददगारों की गरफतारी होने की संभावना है कुपवारा से लेके लोलाव के गने जंगलों में सुरक्षबलों ने लगतार तीसे दिन भी व्यापक तलाशी अभ्यान चारी रखा इसे पहले इस शेत्र में आतंगवाद विरोधी अभ्यान में एक जवान शहीद हो गया था और एक आतंकी मारा गया था तब से लेकर अब तक सुरक्षबल अलर्ट पर है और आतंकियों की तलाश में लगतार तलाशी अभ्यान चलाया जा रहा है सोशल वेल्ट डिपार्बेंट द्वारा गानिनगर मेट्रिनिटी हॉस्पिटल में मिशन शक्ती के तहद उधर ओपन अभ्यान चलाया गया और इस मोके पर सबी लोगों से बचर कर प्लान्टेशन करने की अपील की गई कारगिल वीजे दिवस पर बीजबी की वरिष्ट नेता और पूर्व मलसी विक्रम रंधावा ने शहीदों को याद कर शंदाजली अर्पित की उन्होंने कहा कि शहीदों को कभी नहीं बुलाया चाह सकता इस मोगी पर उन्होंने पाकिसान पर भी निशाना स्यादा और पाकिसान के खिलाब कारवाही की मांग की अपने जन संपर्क अभियान को जारी रखते हुए आज बाजबा कारयाले में जनता दरबार का आयूजन किया गया इस मोके पर विजबे की नेताओं ने लोगों की समस्यों को सुना और उन्हें हल करने का आश्वासन दिया जब कश्मीर Medical Employment Federation द्वारा अपनी लंबित मांगों को लेकर पत्तरकार वारता का आयोजन किया गया इस दोराण DPC सहित अन्य मुदों को उजागर किया गया और जल्द से जल्द सभी मांगों को पूरा करने की अपील की गई कश्मीर माराथॉन के लिए मंच तयार परियाटन और स्थानिय आज जीविका को मिले का पड़ावा शेरे कश्मीर इंटरनाशन कर्वेंशन सेंटर में माराथॉन के लोगों और वेबसाइट का उत्कार टन करने के बाद एक समारों को संभूत करते हुए लेटरन गर्नर मनोच सिना ने कहा कि माराथॉन गाटी की परियाटन शम्ता को पड़ावा देगा लोगों का हाल बेहाल पुने ठाने में पूल वेस्ट सड़ के डूबी पानी में लगतार हो रही बारिश से महराश्ट्रा के पूने ठाने में बार जैसे हालात हैं चारो तरफ पानी ही पानी है नदिया उफान पर है तो बांदों में भी पानी कस्तर बढ़ गया है नदियों का पानी पूल से उपर आ गया है सड़कों को बंद कर दिया गया है वहीं बारिश के चलते लोगों का हाल बेहाल है प्रशासन लोगों को सुरक्षित स्तानों पर बेज रहा है एंडियर्फ की टीम में लगता लोगों को रेस्क्यो करने में लगी है